हाय गाइस, मेरा नाम diptanu, आप सब देख रहे हो आप ही के चैनल diptanu shil को। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Facebook के इस वीक पे आए अपडेट को लेके। ये वीक लास्ट वीक क्या अपडेट है इसको लेके जिक्र करूंगा, तो वीडियो काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाला है, तो वीडियो को कहीं से स्किप मत करना, पूरा देखना तो ही पूरा नॉलेज मिलेगा। अभी जो आप लोगों के सामने स्क्रीन पे प्ले हो रहा है ये Facebook का एक न्यू अपडेट है और यहाँ पे लिखा हुआ है create reels in Meta Business Suite, यानी कि आप लोग अभी से reels बना पाओगे Meta Business Suite के अंदर। और यहाँ पे कहा यह जा रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो इस अपडेट के तहत वो है you can also schedule tag people in your reels, यानी कि पहले हम लोग जब reels बना रहे थे तो उस पे reels को शेड्यूल करने का ऑप्शन Meta Business Suite के अंदर नहीं आ रहा था, मगर अब Facebook ये अपडेट लाया है, इसको टेस्ट कर रहा है, जहां पे Facebook का कहना है कि Facebook जो है अब आपको reels वीडियोस को शेड्यूल करने का ऑप्शन देगा Meta Business Suite के अंदर। अभी आप लोग जाके चेक करना, Meta Business Suite के अंदर reels को अपलोड करते हुए शेड्यूल का बटन आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, यानी कि आपको reels को Meta Business Suite के अंदर शेड्यूल करने Facebook दे रहा है कि नहीं दे रहा है। ये अभी टेस्टिंग पे है, तो हो सकता है किसी किसी creators को ही मिला हो, आप उनमें से एक हो कि नहीं हो जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। तो ये एक बहुत ही किफायती टूल है, एक साथ सारे reels को बना के शेड्यूल पे लगा सकते हैं आप। दोस्तों अगला जो अपडेट आ रहा है वो अपडेट भी reels को लेके ही है, मगर यहाँ पे अपडेट ये है कि अब reels को आप लोग playlist पे ऐड कर पाओगे, यानी कि reels पे अब सिर्फ reels को सेव करने वाला ऑप्शन नहीं, ऐड टू playlist ऑप्शन भी साथ पे दे दिया गया है। तो अभी आप लोग जो है आपके reels को कैटेगरी वाइज playlist वाइज डाल के रख पाओगे, तो ये एक अच्छा होगा। एक कैटेगरी का जितने भी reels होगा इसको एक playlist पे ऐड करोगे तो कोई बंदा एक reels देखने के लिए आएगा, playlist को अगर क्लिक करके आता है तो आएगा एक देखने, मगर देख के जाएगा दस, क्योंकि सिमिलर कंटेंट होगा तो ऑडियंस का इंटरेस्ट भी ग्रैब होता रहेगा। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है, नया फीचर है, यूज जरूर करना। अभी जाके चेक करना कि आपके reels के जो पार्ट है वहां पे playlist वाला पार्ट शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आपके reels को playlist पे ऐड करने के लिए दे रहा है कि नहीं दे रहा है, क्योंकि ये अभी न्यू है तो हो सकता है टेस्टिंग फेज पे है, तो हो सकता है Facebook सिर्फ गिने चुने क्रिएटर को ही दे रहा है। आप उनमें से एक हो कि नहीं जरूर कमेंट पे बताना। दोस्तों अगला जो अपडेट है वो भी reels के मद्देनजर ही है और ये अपडेट भी Facebook ने लाया है facebook reels के ऊपर, जहां पे आप लोगों को as a user, not only creator, as a user अब reels को हाइड करने का ऑप्शन देगा। अगर आप चाहते हो कि नहीं ये तरीके के reels मैं नहीं चाहता हूं तो इसको हाइड कर सकते हो, और साथ में स्टॉप प्लेइंग reels automatically, यानी कि जब हम फीड पे ऐसे ऐसे करते रहते हैं और reels आते हैं और reels automatically प्ले हो जाता है ऑडियो के साउंड के साथ, और हम नहीं चाहते कि ऐसा हो, तो उस केस पे हम नहीं चाहते कि कोई भी reels हमारा पेज मतलब प्रोफाइल पे ऑटोमेटिकली प्ले हो जाए, तो हम इस ऑप्शन को यहाँ पे स्टॉप करके देंगे, तो हमारे फीड पे, प्रोफाइल के फीड पे कोई भी reels automatically प्ले नहीं होगा। तो ये ऑप्शन भी अब reels पे लाया गया है, कस्टमाइजेशन प्रोवाइड किया जा रहा है ताकि आप लोग बेहतर तरीके से आपके फीड को एंड Reels देखने वाले क्रिएटर या Reels देखने वाले यूज़र Reels को कंट्रोल कर पाओ। तो ये एक मोर कंट्रोल वाला फीचर आया है। आपको ये ऑप्शन अभी आया नहीं आया ज़रूर बताना, क्योंकि ये टेस्टिंग फेज पे है। दोस्तों अगला जो अपडेट है, इस अपडेट के लिए भारत पे बहुत सारे क्रिएटर बेसब्री से इंतजार कर रहा है, मगर अब अपडेट ये है कि testing Meta verified in Canada. इसका मतलब है पहले बाकी यूएस पे आया था, न्यूजीलैंड पे आया था, ऑस्ट्रेलिया पे आया था, मगर अब मेटा वेरिफिकेशन सब्सक्रिप्शन बेस पे Canada पे भी आ चुका है, लाइव हो चुका है। तो अगर आप Canada पे रहते हो तो अभी आप लोग ब्लू टिक ले सकते हो पेड सब्सक्रिप्शन प्लान को परचेस किए Facebook का। तो दोस्तों यहाँ पे कहा यह जा रहा है कि कौन सा कौन सा रीजन पे अभी ये अवेलेबल हुआ है। तो मैंने जब चेक किया तो देखा कि ये अभी फिलहाल United State, Canada, United Kingdom और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड पे ही अवेलेबल हुआ है। भारत पे अभी अवेलेबल नहीं हुआ है, मगर हो सकता है बहुत ही जल्दी भारत पे भी ये ऑप्शन आ जाए, क्योंकि बीच में जब प्रोफाइल पे शो कर रहा था वेरीफाइड का ऑप्शन, वो बीच में गायब हो गया था, मगर अब फिर से वो वेरीफाइड मेटा का ऑप्शन आ रहा है और वहाँ पे क्लिक करने पे हेल्प सेंटर पे भेज दे रहा है, अकाउंट सेंटर पे भेज दे रहा है। मगर हो सकता है जल्दी ये ऑप्शन जो है आपको भारत पे भी मिल जाए। और भारत पे जब ये मेटा वेरिफिकेशन का ऑप्शन आएगा तो not only in Facebook, Instagram पे भी ये ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे पे करके आपको वेरीफाइड टिक मार्क लेना है। तो ये अभी तक भारत पे नहीं आया है, मगर ये जल्दी आने वाला है, क्योंकि Facebook इसको रोल्ड आउट करेगा और भी रीजन के लिए। तो यही कुछ इस वीक तक अपडेट है। अगर कोई अपडेट छूट गया है और आप लोगों को लगता है मैंने बताया नहीं है तो कमेंट पे ज़रूर बताना। नेक्स्ट मैं अपडेट पे ज़रूर वो अपडेट भी ऐड करके एक्सप्लेन करके बता दूंगा। तो आज के इस वीडियो पे इतना ही, मिलता हूं अगले वीडियो के साथ। तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मैं प्रोग्राम करो दोस्तों, बाय।